Welcome to BuildTech, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम 3D House Design के बारे में बात करेंगे जो 50 फीट की चौड़ाई में बनाया गया है। ग्राउंड फ्लोर पर शॉप है और फर्स्ट फ्लोर पर फ्लैट बनाए गए हैं। यहाँ पर सिर्फ हम फ्रंट एलिवेशन के बारे में बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आप इसका एनिमेशन देख लें, फिर उसके बाद हम इसकी डिटेल्ड डिज़ाइन के बारे में बात करेंगे, क्या चीज़ कैसे बनाई गई है। दोस्तों, आपने इसका 3D animation देख लिया। अब आइए इसके डिटेल्ड डिज़ाइन के बारे में देखते हैं। यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हमने कैसे बनाई है। यहाँ पे देखिए, ग्राउंड फ्लोर पर आपको जो है रोलिंग शटर दिख रहे हैं, दो दो दोनों साइड में रोलिंग शटर दिख रहे हैं। बीच में जो है आपका एंट्री गेट दिख रहा है और यहाँ पे जो है मिडिल में आपको चार पिलर मिल जाते हैं, किनारे किनारे पे एक एक पिलर मिल जाते हैं। ये पूरा हमारा जो है 50 फीट की चौड़ाई में बनाया गया है। फ्रंट साइड में आपको रैंप मिलता है ऊपर की तरफ जाने के लिए। और अब हम ऊपर की रेलिंग की बात करें तो रेलिंग जो है हमने दो तरह की बनाई है। बीच में हमने कुछ ग्लास पैनल सिर्फ लगाया है, ग्लास की रेलिंग, और यहाँ पे जो है हमने मिडिल में कंबाइन रेलिंग दिया है आरसीसी और ब्रिक वर्क की। और यहाँ पे साइड साइड में हमने जो है स्टील के पाइप्स का यूज़ किया है। इस तरह से दो पैटर्न में हमने जो है रेलिंग को बनाया है और बीच में हमने जो है पिलर दे रखा है नौ इंच बाई नौ इंच का, और पिलर पर भी मोल्डिंग प्रोवाइड कर रखा है। मोल्डिंग का डिज़ाइन कुछ इस तरह से है। और यहाँ पे आगे फिर वही चीज़ आ जाती है, कंबाइन स्टील और ब्रिक वर्क की रेलिंग, फिर उसके बाद ग्लास, यानी अल्टरनेट पे हमने प्रोवाइड किया है इस तरह से। अब देखिए विंडो का डिज़ाइन कुछ ऐसा आ जाएगा। विंडो में भी हमने जो है चारों साइड से मोल्डिंग प्रोवाइड किया है और ये टॉप पर जो है पैरापेट वाल में हमने जो है ब्रिक और ग्लास से कंबाइन बनाया हुआ है। यहाँ भी ये प्लास्टर वर्क में एक इंच की पट्टी हम बाहर निकालेंगे और बीच में जो है ग्लास वर्क को दिखाएंगे। ये ग्लास है, ये वाइट पट्टी जो है ये एक इंच की बाहर निकली हुई है, इसकी चौड़ाई भी एक ही इंच है। इस तरह से जो है ये डिज़ाइन आ जाता है। इसमें छः इंच जो स्लैब हमारा है उसमें भी मोल्डिंग है और ये पैरापेट वाल के टॉप पर भी मोल्डिंग है। और मिडिल में कुछ इस तरह से डिज़ाइन आ जाएगा। इस पर हमने ग्राउटिंग भी किया है और मिडिल पोर्शन की जो मोल्डिंग है वो भी आप देख लीजिए, इस तरह से आ जाएगा पूरा डिज़ाइन। अब यहाँ पे डोर है, डोर जो है हमने ग्लेज्ड डोर का यूज़ किया है वुडन फ्रेम में। यहाँ पे जो हमारा डोर है, यहाँ पे हम ग्लास और लकड़ी का यूज़ करते हुए बनाए। ये बीच का पोर्शन जो है वो ओपनेबल है, किनारे वाला पोर्शन जो है वो फिक्स है। विंडो का डिज़ाइन कुछ इस तरह से हमने इसमें हालो पाइप का यूज़ किया है, हालो पाइप का डिज़ाइन दिया है विंडो का। इस तरह से जो है बनाया है हमने इसे। अगर आप चाहें तो आप अपने हिसाब से भी डोर, विंडो और इसका जो टेक्सचर है, कलर है, उसको आप अपने हिसाब से भी प्रोवाइड कर सकते हैं। ये ड्राइंग बस ये डिज़ाइन आपके लिए एक बेसिक सा आइडिया प्रोवाइड करने के लिए है कि आप इस तरह से अपना हाउस का डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर आपका हाउस कम विड्थ में है तब भी आप इसे सेट कर सकते हैं और ज़्यादा विड्थ में है तब भी। ये आपके अकॉर्डिंग है, आप किस तरह से घर बनवाना चाहते हैं और किसी अच्छे से इंजीनियर को हायर करें, उसके हिसाब से जो है वो आपका डिज़ाइन बना देगा। अब आइए इधर से हम देखते हैं, इस साइड से भी ऐसे लगेगा कुछ ये लुक, दूसरी साइड से इधर टॉप का लुक ऐसा लगेगा। अभी दोस्तों हम इसका डिटेल्ड मॉडल मोल्डिंग के बारे में समझेंगे, जहाँ पे मोल्डिंग हमने किस तरह की प्रोवाइड की है। देखिए पहली मोल्डिंग जो हमारी है, ये हमने जो है इस साइड से ये एक इंच की पट्टी दी है, फिर एक इंच ऐसे, एक इंच ऐसे, ये पूरा तीन इंच में है, फिर एक इंच ऐसे जाएगा, फिर एक इंच नीचे की तरफ। इस तरह से हमारी ये मोल्डिंग है। अब कॉलम की मोल्डिंग देख लीजिए, इसमें आधा आधा इंच की पट्टी हमने दिया है, ये आधा इंच है, फिर ये आधा इंच राउंड है, फिर आधा इंच है, फिर आधा इंच है, इस तरह से हमने बनाया है। अब आइए दूसरी मोल्डिंग अपनी देखते हैं, वो किस तरह से हमने बनाया है। ये मोल्डिंग हमने जो है यहाँ पे पहले एक इंच की पट्टी है, फिर आधा इंच, फिर आधा इंच, फिर आधा इंच, यानी दोनों मिला के दो इंच हो गया, एक इंच ये ऊपर, एक इंच ये। फिर उसके बाद ये नीचे लंबा वाला पोर्शन तीन इंच में है, फिर नीचे जो हमने एक इंच बनाया, यानी छः इंच में अभी मोल्डिंग बनाई गई है। अब आइए पैरापेट वॉल की मोल्डिंग देख लेते हैं। ये भी देखिए एक इंच और ये राउंड वाला पोर्शन एक इंच, दो इंच हो गया, और ये नीचे जो है आधा आधा इंच में बनाया गया है, ये जो है एक इंच हो गया, यानी तीन इंच में जो है पैरापेट वॉल की मोल्डिंग हमने बनाया है। अब जो हमारा ये फ्रंट वाला डिकोर है इसको देखते हैं, मिडिल पोर्शन में जो है इसकी मोल्डिंग हमने कैसे बनाया, आधा इंच, आधा इंच, आधा इंच, फिर ये तीन इंच का पोर्शन, फिर एक इंच, फिर टॉप पे एक इंच, इस तरह से आएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक करें, शेयर करें। फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारे चैनल पर हम इसी तरह की वीडियो अपलोड करते रहते हैं।